हेलो बच्चों, दीपावली की छुट्टी एवं प्रथम सत्र की परीक्षा के बाद हिंदी की कक्षा की दूसरी इकाई में आप सभी का पुनः एक बार स्वागत है। मैं आशा करती हूँ कि आपकी छुट्टियाँ और आपके पेपर्स दोनों ही अच्छे गए होंगे और आप अपने परिवार के साथ स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। तो चलिए आज हम दूसरी इकाई के पहले पाठ गाँव और शहर का अध्ययन करने जा रहे हैं। यह पाठ चित्र की सहायता से निबंध लेखन पर आधारित है। यहाँ दो चित्र दिए गए हैं, गाँव और शहर के। दोनों के रहन-सहन और सुविधाओं में फर्क हम साफ देख सकते हैं। तो सर्वप्रथम हम गाँव के रहन-सहन, रोजगार, शिक्षा एवं उनकी उन्नति के साधनों का निरीक्षण करेंगे। इस गाँव के चित्र में प्रगतिशील गाँव की झांकी दिखाई गई है, जिसमें सभी आधारभूत सुविधाएँ हैं। गाँव में विद्यालय, गाँव में विद्यालय है। देखिए बच्चे विद्यालय में जा रहे हैं, जिसमें लड़के और लड़कियाँ दोनों जा रहे हैं। गाँव के विद्यालय का नाम समता विद्यालय है। वहाँ पे शौचालय की भी सुविधा है। और गाँव में, गाँव के विद्यालय में देखिए खेलने के लिए मैदान भी है, जहाँ बच्चे खेलकूद कर रहे हैं। और गाँव के जो मकान यहाँ दिखाए गए हैं वो सीमेंट और ईंट के भी बनाए गए हैं और कुछ कच्चे मकान भी हैं, जहाँ पेड़ पौधे हैं, बिजली की भी व्यवस्था है, बिजली भी आ गई है गाँव में। और साथ में सोलार लाइट भी स्ट्रीट में, अर्थात गाँव के जो रास्ते हैं उस पे लगाई गई है। और देखिए गाँव के चित्र में एक जगह कूड़ादान अर्थात डस्टबिन भी रखा गया है, जहाँ पे कूड़ा कचरा डाल करके गाँव को स्वच्छ रखा जा सकता है। यहाँ पर देखिए कुछ व्यक्ति जो हैं पेड़ की छांव में बैठे हुए हैं। नीचे उसके महिलाएँ कुएँ से पानी भर रही हैं और सर पर रखकर उसे ले आ रही हैं। यहाँ पास में ही देख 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 सकते हैं कि एक व्यक्ति साइकिल से कहीं जा रहा है। बच्चा जो है, टायर जो होता है, जो साइकिल का टायर होता है, उससे वह खेल रहा है। यहाँ पे एक पशु का भी चित्र दिया गया है। ये कौन सा पशु है? यह गाय है।
और आप देख रहे हैं कि कुछ गांवों में घरों की छतों पर कुछ रोशनदान मतलब छतों पे कुछ रोशनी घर के अंदर आने की व्यवस्था की गई है, जहाँ पे रोशनदान बनाया गया है। और घरों में उजाले के लिए या सूर्य के प्रकाश के लिए उचित खिड़की और दरवाजे की भी व्यवस्था की गई है। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि गाँव के जो घर हैं, वह एक मंजिले ही हैं। शहरों की तरह आलीशान मकान यहाँ नहीं है, लेकिन साफ़, स्वच्छ और सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित हैं। गाँव में अनेक पशु और पक्षी दिख रहे हैं हमें, जो कि प्रत्येक घरों में पाले जाते हैं, जिससे प्रकृति का संतुलन बना रहता है। और घर में जो भी बचा कुचा खाना होता है या अनाज होता है, उसे वो उन पशु पक्षियों को दे के खिलाते हैं, जिससे अनाज बर्बाद नहीं होता है और कूड़े में नहीं जाता है। और आपने एक चीज़ और गौर से देखा होगा कि यहाँ पे कुछ महिलाएँ बैठ के अपना काम कर रही हैं, जैसे मौसम के अनुसार अचार पापड़ बनाना और घर के धन धान्य को सूरज के प्रकाश में दिखा के सुखाना, बीनना और उनको सुरक्षित रखना। शहरों में हम अनाजों को सुरक्षित रखने के लिए कुछ न कुछ दवाइयों का प्रयोग करते हैं, लेकिन गाँव में उसे धूप में सुखा करके और उचित स्थान पर रखा जाता है, जिससे वो साल भर चलता है। यहाँ पर देखिए, एक महिला यहाँ बर्तन वगैरह धो रही है, साफ करके उसको रख रही है। यहाँ कपड़े सुखाए जा रहे हैं और यहाँ पे भी कुछ बर्तन में रखा हुआ है। अर्थात गाँव की महिलाएँ सुबह तड़के उठ जाती हैं और घर के अनेक कामकाज करती रहती हैं, इसलिए वह स्वच्छ स्वस्थ स्वच्छ और स्वस्थ रहती हैं, उन्हें कोई बीमारी नहीं होती है। आपने एक चीज़ और देखा है, यहाँ गाँव में एक महिला खाट पर बैठ एक बच्ची के साथ बैठी हुई है। यह हमें दर्शाता है कि गाँव में अभी भी संयुक्त परिवार है, जहाँ बच्चों का लालन पालन बड़े ही अच्छे प्रकार से होता है। वहाँ पे बच्चे कभी भी मनोरंजन के दूसरे साधन नहीं खोजते हैं, वह अपने दादा दादी, चाचा चाची, परिवार के अन्य सदस्यों के साथ अपना समय व्यतीत करते हैं।
और यहाँ पे आपको एक बैलगाड़ी दिख रही है, साथ में साइकिल दिख रहा है और उसके साथ साथ में ट्रैक्टर दिख रहा है। अर्थात गाँव के सामान को ढोने के लिए इन सारे वाहनों का प्रयोग किया जाता है। साथ ही साथ ट्रैक्टर से आधुनिक जो खेती होती है उसको किया जाता है। बैल से जो खेत जोता जाता था उसमें काफ़ी समय लगता था, लेकिन ट्रैक्टर से जो जोता जाता है उसमें समय कम लगता है। अतः आधुनिक खेती को यहाँ बढ़ावा दिया गया है। यहाँ पे एक परिवार जो है अपने बच्चे को लेके कहीं जा रहा है, साथ में एक कुत्ते का भी दृश्य दिया गया है। अर्थात गाँव के पशु पक्षियों में गाय, भैंस, बकरी, मुर्गा मुर्गी और कुत्ता यहाँ दिखाया गया है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि यह स्वच्छ और स्वस्थ ग्राम का चित्र है। गाँव के चित्र में एक स्लोगन भी दिया गया है। देखिए क्या है, गाँव शहर की प्रगति, देश की उन्नति। हर एक जो शहर देश होता है गाँव और शहर से मिलकर बनता है। गाँव की उन्नति होगी और शहर की उन्नति होगी, तब जाकर के हमारे देश की उन्नति संभव होती है। दूसरा भी स्लोगन है, स्वच्छ ग्राम स्वस्थ ग्राम। अर्थात अगर गाँव के लोग स्वच्छता को अपनाएँगे, स्वच्छ रहेंगे, साफ सुथरे रहेंगे, तो वह गाँव में सभी लोग निरोगी रहेंगे, अर्थात स्वस्थ रहेंगे। चलिए अब हम शहर के चित्र का अवलोकन करते हैं। शहर की मूलभूत आवश्यकता क्या होती है, सुविधा क्या होती है, शहर के लोगों का पहनावा क्या होता है, रहन सहन क्या होता है, उसके बारे में हम चित्रों के द्वारा जानकारी लेंगे। शहर के चित्र में ऊंची ऊंची इमारतें दर्शाई गई हैं। देखिए, शहर में कई मंजिलें इमारतें हैं। इमारतों के ऊपर पानियों की टंकियाँ भी लगी हुई हैं। ये देखिए, पानियों की टंकियाँ हैं और सैटेलाइट अर्थात घर में जो टीवी होती है उसको चलने के लिए जो सैटेलाइट की ज़रूरत होती है वो भी वहाँ पे लगाई गई हैं। साथ में सोलार के जो सुविधा होती है उसको भी लगाया गया, जिससे पानी गर्म होता है और बिजली का भी उत्पादन होता है। शहर के जो मकान होते हैं वो काफ़ी ऊँचे होते हैं, कई मंजिले होते हैं और सड़कों से वो जुड़े होते हैं, सड़कों के किनारे होते हैं। सड़कों पे आप देखिए, सड़कों पे अनेक प्रकार के वाहन चल रहे हैं, कारें हैं, बसें हैं, और एक, यह तो एक मंजिला बस है, यहाँ दो मंजिला बस है। साथ में और भी कई गाड़ियाँ हैं, पैदल चलने वाले लोग हैं और चौराहे के बीचों बीच आप एक फव्वारे को देख सकते हैं, जो चौराहे की शोभा को बढ़ा रहा है और यहाँ जेब्रा क्रॉसिंग है, जिससे लोग पैदल आ जा सकते हैं। जेब्रा क्रॉसिंग पे लोग पैदल आते जाते हैं, अर्थात वह सुरक्षित होता है। साथ में ट्रैफिक लाइट्स की भी सुविधा है। जो ये सिग्नल देख रहे हैं आप, ये ट्रैफिक लाइट का है। और स्ट्रीट लाइट और रोड पे जो लाइट है वो भी यहाँ पे लगाई गई है। शहरों में बड़े बड़े मॉल की भी व्यवस्था की गई, की जाती है, जहाँ एक जगह पे सारी चीज़ें हमें मिल जाती हैं। जैसे ये मॉल है, जहाँ बहुत सारे चीज़ें हमें इकट्ठा मिल जाती हैं। और और यहाँ पर आप देखिए, नीचे उसके देखिए, यहाँ सड़कों के किनारे किनारे आपको कुछ पेड़ पौधे भी लगाए मिल जा रहे हैं, जो शहरों में सड़कों की सुंदरता को तो बढ़ाते ही हैं, साथ में प्रदूषण का भी ख्याल रखा, रखते हैं, अर्थात उसके संतुलन को बनाए रखते हैं। और आप यहाँ देख सकते हैं कि कुछ स्कूटर, ऑटो रिक्शा भी यहाँ पे हैं। अर्थात गाँव की अपेक्षा शहरों में वाहन जो होते हैं अधिक चलते हैं, इसलिए शहरों में प्रदूषण की समस्या अधिक होती है। और यहाँ के लोगों के पहनावे भी गाँव के लोगों की अपेक्षा अलग होता है। वहाँ लोग धोती कुर्ता, कुर्ता पैजामा और औरतें साड़ियाँ पहनती हैं, पर शहरों में लोग पंजाबी सलवार कुर्ता और जो आदमी लोग होते हैं, पुरुष होते हैं, वो पैंट शर्ट पहनते हैं। इस प्रकार आपने देखा कि गाँव और शहर में कितना अंतर होता है। जहाँ गाँव में शुद्ध हवा, स्वच्छ वातावरण मिलता है, वहीं शहरों में बहुत भीड़ भाड़ होती है। लेकिन एक चीज़ बहुत ज़्यादा मायने रखती है, वह होता है अनुशासन, अर्थात डिसिप्लिन। जहाँ पे डिसिप्लिन अर्थात अनुशासन के साथ रह करके हम ज़्यादा लोग भी अगर शहर में रहते हैं और अनुशासन का पालन करते हैं तो हमें किसी भी असुविधा की आ, वो नहीं होता है, अर्थात हमें किसी भी असुविधा का सामना नहीं करना पड़ता है।
इस प्रकार हमने देखा कि गांव और शहर, गांव और शहर दोनों में पर्याप्त अंतर होता है। आपने देखा कि शहर का जो वातावरण दिखाया गया था उस पे एक स्लोगन था, शुद्ध हवा पानी का तंत्र, स्वस्थ जीवन का मंत्र। अर्थात जहाँ शुद्ध हवा होगा, पानी की सुविधा होगी, वहाँ पे स्वस्थ जीवन जिया जा सकता है। अर्थात स्वस्थ जीवन का मंत्र होता है शुद्ध हवा और शुद्ध पानी और पानी की पर्याप्त सुविधा। दूसरा है अनुशासन के साथ देश का विकास। अर्थात जहाँ अनुशासन होता है, जिस देश में अनुशासित लोग रहते हैं, उस देश के विकास को कोई नहीं रोक सकता। अर्थात हमें हम सभी को आ, अपने देश के सभी नियम कानूनों का पालन करना चाहिए। इस प्रकार आप इन दोनों चित्रों को देखिए, गांव और शहर में अंतर देखिए और शहर और गांव में आपको क्या पसंद है वह भी जरूर सोचिए और लिखिए। अपने गांव के विकास के लिए आपके गांव में क्या-क्या योजनाएं चलाई जाती हैं उसके बारे में भी आप अपनी जानकारी जरूर रखिए। धन्यवाद।